जैसे ही कमरे का दरवाजा खुला, माया ने देखा कि सारा वहां नहीं थी। उसकी जगह एक अजीब सी मशीन थी जिसमें तरह तरह के बटन और लीवर लगे हुए थे। माया ने धीरे से उठकर मशीन को छुआ और अचानक ही उसके सामने एक होलोग्राम दिखाई दिया। होलोग्राम में एक वृद्ध व्यक्ति था जो उसे बहुत परिचित लगा। वह उसके दादा हैरी थे। दादा हैरी ने कहा, माया, तुम्हें यहाँ से निकलना होगा। ये प्रयोगशाला एक समय यात्रा प्रयोग के लिए है और तुम उसमें फंस गई हो। माया ने जल्दी से मशीन के एक लीवर को खींचा और एक चमक के साथ वह वापस जंगल में थी। लेकिन ये जंगल उसके जाने वाले जंगल से अलग था। यहाँ पेड़ और भी ऊंचे थे और हवा में एक अजीब सी गंध थी। अचानक उसने देखा कि दादा हैरी उसे ढूंढ रहे थे। माया ने दौड़कर उन्हें गले लगाया और सब कुछ बताया। दादा हैरी ने उसे समझाया कि सारा उसे भविष्य में भेजने वाली मशीन का हिस्सा थी और उसका असली मकसद माया को समय यात्रा के रहस्यों से अवगत कराना था। अब माया के सामने एक नई चुनौती थी, वह इस नए समय में कैसे अपने जीवन को सामान्य बनाएगी और क्या वह फिर से अपने समय में वापस जा पाएगी। रहस्य और साहसिक कार्य अभी भी माया के सामने है और उसकी यात्रा अभी भी जारी है। आगे क्या होगा, ये तो समय ही बताएगा।